दोस्तों, अगर आपने Dream11 app क्रोम से डाउनलोड किया है और आपको कांट ओपन file का एरर देखने को मिल रहा है तो आप अपना Dream11 app कैसे इंस्टॉल कर सकते हैं इस video में आपको बताने वाला हूं, तो देखते रहिए। तो Dream11 app download करने के बाद अगर आपको क्रोम से ओपन नहीं हो रहा है तो आपको अपना file मैनेजर ओपन कर लेना है। उसके बाद आपको अपना इंटरनल स्टोरेज ओपन करना है। उसके बाद आपको डाउनलोड फोल्डर में जाना है। डाउनलोड फोल्डर में आप स्क्रॉल करके देख लेंगे, नीचे आपको Dream11 app देखने को मिल जाएगा। अगर आपको डाउनलोड फोल्डर में काफ़ी सारा file है, अगर आपको नहीं मिल रहा है तो आप सर्च कर सकते हैं Dream11। यहाँ पे Dream11 सर्च करेंगे तो देखिए Dream11 APK आपको देखने को मिल जाएगा। तो यहाँ पे Dream11 APK पे क्लिक कर देना है। तो यहाँ पे देखिए Dream11 app आपको दिख जाएगा। तो Dream11 APK पे आपको क्लिक कर देना है। और अगर आपने अननोन सोर्स के परमिशन को अलाउ नहीं कर रखा है तो आपको सेटिंग्स का ऑप्शन आएगा। सेटिंग्स पे क्लिक करके अननोन सोर्स के परमिशन को अलाउ कर देना है। उसके बाद आपको इंस्टॉल का ऑप्शन दिख जाएगा, तो इंस्टॉल पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद Dream11 app install हो जाएगा। तो इस तरह से आप Dream11 app अगर इंस्टॉल नहीं हो रहा है तो आप इंस्टॉल कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको video पसंद आया होगा, तो video को लाइक ज़रूर करें। और अगर आपको रेफरल कोड चाहिए Dream11 के लिए तो आपको स्क्रीन पे रेफरल कोड दिख रहा होगा। इस रेफरल कोड को आप यहाँ पे नीचे ओपन करने के बाद इंटर कोड का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। इस पे क्लिक करके यहाँ पे आप invite code में रेफरल कोड डाल सकते हैं। उसके बाद मोबाइल नंबर डाल के इसमें रजिस्टर कर सकते हैं। रजिस्टर कैसे करते हैं वो अगले video में हम देखेंगे। तो उम्मीद है आपको video पसंद आया होगा, तो लाइक आप ज़रूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें न्यू video सबसे पहले देखने के लिए।